हमने पहले देखा जीप, रैंगलर और थार का कंपेरिजन साइड बाई साइड देखा लेकिन आज की इंट्रेस्टिंग यहां पे लीक्स आ चुकी है आज दोनों गाड़ियां साथ में देख लिए मतलब दोनों थार आमें साथ में देखने के लिए मिल रही है फाइड दोर थार और साथ ही साथ आपकी जो थ्री डोर थार है दोनों का कंपेरिजन आज की इस इंट्रेस्टिंग वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं और चानल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो यह पहली एक्स्क्लोजिव वीडियो होने वाली है मेरी तरफ से तो चानल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए चलिए सबसे पहले दिखाते हैं कि क्या कुछ नया मिलने वाले आपको फाइव डोर थार हैं आपकी जो थ्री डोर थार है उन गाडियों के अंदर तो सबसे पहले अगर यहां पर देखे तो दोनों गाडिया हमें चलते हुए देखने के लिए मिल रही है राइट में आपकी धीर जो इस गाड़ी की स्पेसर का यूज देखने के लिए मिल रही है तो दोनों जो गाडिया है सिमिलर सी हमें देखने के लिए मिल रही है हालकि जो हमें जो देखने में लग रही है पीछे से पता नहीं चल पा रहा है कि कौन सी हमारी 3 डोर है और कौन सी 5 डोर थार है क्योंकि दोनों के डिजाइन बिल्कुल सेम अंदर और यहां पे थार जो थ्री डोर के अंदर है उसका टॉप मोडल में भी हमें सेम इसकी जो टेल लाइट्स हैं वो हमें देखने के लिए मिलते हैं तो टेल लाइट का डिजाइन बिल्कुल दोनों गाडियों का हमें सेम हैं वो देखने के लिए मिलता है आप यहां पे तो दोनों हेड्लाइट से या पे देखने के लिए और वाले होने वाले तो यह तरफ हम देखने के लिए मिल रहा है और पूरे गाड़ी जो कर दोर और अगर आप थोड़ा सा दोर से देखो तो इसके अंदर digitally instrumental cluster भी हमें में देखने के लिए मिल रहा है तो इस तरह का हलकी सी जरलक मिले है लेकिन digital instrumental cluster आपको offer किया जा रहा है और इस तरह का doors है वो पुरे गाड़ी के हमें देखने के लिए मिल रहे है तो no doubt जो side by side चल रही है थार बिलकुल आप पीछे से नहीं बता पाऊगे लेकिन जब ये 5 डोर थार लांच हो जाएगी उसके बाद हम जो लंबाई से बता सकते हैं आप ये 3 डोर आ रही है या अगर गाड़ी का top model होगा तो इसकी tail light से हम बता सकते हैं कि गाड़ी 5 डोर है या 3 ड देखने के लिए मिल रही है तो फ्रेंट से भी no doubt मैंने काफी वीडियो के अंदर बता दिया किस तरह का डिजाइन है इस गाड़ी का होने वाला है अब चलते हैं गाड़ी के इंटीर के तरफ क्या कुछ नया देखने के लिए मिलता है इंटीर के अंदर आपको यहां पर सं रिंडो है मिल जाएगी रियर सीट्स पे तो वह भी आपको देखने के लिए मिल जाती है अब मैंने दिखाया था आपको जो गाड़ी का टॉप मोडल होगा टॉप मोडल के अंदर जो टौरा है वह गाड़ी का अलगी लेवल का हमें देखने के लिए मिलने वाला है क्यूं जब बढ़ी हैं और सथ में आपको जो इसके इंसके क्लैडिंगा सिस्ट सटैल कि पूरी घाड़ी जो देखने के Memphis कमें किक बजहनु को प्राइब डिजाइन से इसलिको स्टैल लुटा है कैसे निफ्ट में आपको पाइडियू पीन colour 2018 देख लो, front design से काफी ज़्यादा बढ़िया हो रही है, अगर interior की बात करते हो, तो interior के अंदर जो हमें सबसे पहले पता चला है, इस गड़ी के अंदर जो होगा, आपको 10.25 इंच का जो infotainment है, वो same यही actually 3W वाला होने वाला है, same यही हमें मिलने वाला है, थोड़ा सा यह उ इसका infotainment का design होने वाला है, साथ इसके अंदर जो dual tone का use करा जाएगा, हमें अभी कुछ time पहले देखने के लिए मिले थे, इसके जो leaks हमें देखने के लिए मिले थे, तो उसके अंदर जो इसका interesting चीज यह है, कि आपको dual tone के अंदर, एक आपको dark color और आपको जो black है, पूर करवाए जाएंगे, अब लोग यह करोगे भाई, इसका price कितना होगा देखो price का मैं बता दू, price इस गाड़ी का लगभग 14 या 15 के starting इस गाड़ी का जो price रहने वाला है, आप इस गाड़ी का price और सस्ता भी होता, लेकिन अभी 4x2 थार है, जो आ चुकी है, पहली launch हो चुकी है, तो उसकी वज़े से थोड़ा सा जो gap हो रखने के लिए, तो price थोड़ा सा ऐसा रखा जाएगा, ताकि आपके 4x2 से थोड़ी हो, जो 3 डोर हो, उससे थोड़ी सी महंगी हो, नहीं तो फिर सभी आप 5 डोर वाली ले ले लेंगे, फिर वो कौन लेगा, तो इसलिए थोड गाड़ी का रहने वाला है, starting में, base model का, क्योंकि आपको ये गाड़ी कई engine option के साथ में देखने के लिए मिलेगी, एक तो आपको 4x4 भी मिलेगा, और आपको 4x2 भी जो थार वो मिलेगी, एक आपको engine option है, पेट्रोल में भी देखने के लिए मिलेगा, डीजल में भी देखन जाना होगा diesel engine, तो वो diesel engine आपको offer करवाया जाएगा, अगर launch date की बात करें, तो launch date इसका लग भग, अगस्त तक ही, जो expect किया जा रहा है, हो सकते है, थोड़ा पहली भी कर दिया जाए, अगस्त तक इसका जो expect किया जा रहा है, इसका launch date है, गाड़ी का launch date तब तक हमें देख जादा time हो गया है, इस गाड़ी को wait करते हुए, इसकी testing ही खतम नहीं हो दिया, कई एका साल तो हो गया, testing चलते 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 चलते, लेकिन हमें इसकी जो testing ही खतम नहीं हो दिया भाई, गाड़ी के मतलब गाड़ी के अंदर इतनी जादी refinement लेके आने वाले, काफी ज़दा बहतरीन गाड़ी का product है, जो बनाया जाएंगे, इंटियर में भी आपको जो speakers हैं, आपके उपर की तरफ, XUV7 अलो की तरह ही, उपर की तरफ है जो देखने के लिए मिलने वाले हैं, मतलब गाड़ी के अंदर changes तो करे गए हैं, और भर भर के changes करे गए हैं, आपके गाड़ तो थोड़ी sad news है, जो आपको ये 360 degree camera है, वो offer नहीं करा जाएगा, अब देखते हैं, क्या कुछ ये लेके आने वाले हैं, बाकी off-roading purpose से काफी ज़्यादा भैतरीन ये गाड़ी होगी, क्योंकि इसके suspension पे work किया गया है, साथ ही साथ, suspension के अलावा है, इसकी height है, वो भी थो गाड़ी lift kit वगरा लगा रखिया, तो वो चीज है गाड़ी के अंदर जो देखने के लिए मिला है, तो बाकी गाड़ी बहतरीन है, दमदार गाड़ी है, और जब ये गाड़ी आएगी तो काफी बवाल मचाने वाली है, रैंगलर की copy मतलब कह सकते हैं एक तरह से, वीडिय आपने देख ली वीडियो अच्छे लेकर तो लाइक कर देना और शाल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, ओके बाई बाई चेहिन